श्री गणेशाय नमः। नमस्कार मित्रों, स्वागत करती हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चैनल GYAN GANGA में। नवरात्र के दूसरे दिन माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा अर्चना की जाती है। माँ के नाम का पहला अक्षर है ब्रह्म, जिसका मतलब होता है तपस्या, और चारिणी का मतलब होता है आचरण करना। मान्यता है कि उनकी पूजा से मनुष्य में तप, त्याग, वैराग, सदाचार, संयम की वृद्धि होती है। ब्रह्मचारिणी माता की पूजा 18 अक्टूबर 2020 को होगी। तो चलिए जानते हैं इस वीडियो में क्या है माता का बीज मंत्र, क्या है पूजन विधि, माता को किन वस्तुओं का चढ़ाए भोग प्रसाद और क्या है उनकी कथा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी व्रत एवं त्योहारों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूले। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो। माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा विधि इस प्रकार है। सर्वप्रथम प्रातःकाल जल्दी उठकर स्नान आदि से निवृत्त होकर साफ एवं स्वच्छ वस्त्र धारण करें। अब ब्रह्मचारिणी की पूजा के लिए उनका चित्र या मूर्ति पूजा के स्थान पर स्थापित करें। हाथ में फूल लेकर ब्रह्मचारिणी देवी का ध्यान करें तथा उनके बीज मंत्र का ध्यान करें। ये है माँ ब्रह्मचारिणी का बीज मंत्र। इसके पश्चात माता के चित्र या मूर्ति पर फूल अर्पित करें और नैवेद्य अर्पित करें। माँ ब्रह्मचारिणी को चीनी और मिश्री अत्यधिक पसंद है, इसीलिए आप उन्हें भोग में चीनी और मिश्री अर्पित कर सकते हैं। इसके साथ ही आप चीनी और मिश्री और पंचामृत का भोग भी माता को अर्पित कर सकते हैं। इसके साथ ही आप माता को दूध से बनी हुई कोई भी मीठी वस्तु या मिठाई अर्पित कर सकते हैं। माँ ब्रह्मचारिणी की कथा के अनुसार पूर्व जन्म में देवी ने हिमालय के घर पुत्री के रूप में जन्म लिया था और नारद जी के उपदेश से भगवान शंकर को पति रूप में प्राप्त करने के लिए घोर तपस्या की थी। इस कठिन तपस्या के कारण उन्हें ब्रह्मचारिणी नाम से जाना गया। एक हजार वर्ष तक उन्होंने केवल फल फूल खाकर बिताए और सौ वर्षों तक केवल जमीन पर रहकर साग का निर्वाह किया। कुछ दिनों तक कठिन उपवास रखे और खुले आकाश के नीचे वर्षा और धूप के घोर कष्ट सहे। तीन हजार वर्षों तक टूटे हुए बेलपत्र खाए और भगवान शंकर की आराधना करती रही। इसके बाद तो उन्होंने सूखे बेलपत्र का खाना भी छोड़ दिया। कई हजार वर्षों तक निर्जला और निराहार रहकर तपस्या करती रही। पत्तों को खाना छोड़ने के कारण ही उनका नाम अपर्णा पड़ा।
कठिन तपस्या के कारण देवी का शरीर एकदम क्षीण हो गया। देवता, ऋषि, मुनि सभी ने ब्रह्मचारिणी की तपस्या को अभूतपूर्ण पुण्यकृत्य बताकर सराहना की और कहा कि हे देवी, आज तक किसी ने इस तरह की घोर तपस्या नहीं की। ये आपसे ही संभव थी। आपकी मनोकामना परिपूर्ण होगी और भगवान चंद्रमौली शिवजी आपको पति रूप में अवश्य प्राप्त होंगे। तब तपस्या छोड़कर घर लौट आओ, जल्द ही आपके पिता आपको लेने आ रहे हैं। कथा का सार यह है कि जीवन के कठिन संघर्षों में भी मन विचलित नहीं होना चाहिए। माँ ब्रह्मचारिणी देवी की कृपा से सर्व सिद्धि प्राप्त होती है। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।